I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry about me.
Hey guys, welcome back to another episode of Best Laptop Buying Guide by Omitechreviews. So guys, आज के इस एपिसोड थर्ड के सेकंड पार्ट में मैं आपको बताने वाला हूँ कौन से आपको बेस्ट gaming laptop मिल जाते हैं, वो भी A M D Ryzen processors के साथ, और आपको बहुत ही अच्छे वैल्यू फॉर मनी और बहुत पावर पैक परफॉर्मेंस वाले लैपटॉप्स मैं रिकमेंड करने वाला हूँ। और गाइस ये होंगे सिक्सटी टू एटी थाउजेंड के बजट रेंज के बीच में, तो डेफिनेटली बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है ये वीडियो। तो वीडियो तो एंड तक देखना है ज़रूर, और सब्सक्राइब करना ना भूले अपने Omi Tech Reviews channel को, और बेल आइकन बजाना ना भूले। So guys, for now let's get started. Welcome back to the video guys, और हमेशा की तरह यहाँ पे आपको laptop की इमेज और नीचे स्पेसिफिकेशन के बारे में हम डिटेल में बात कर लेंगे, and that is all about the laptop buying guide. So guys, now let's get started with the best gaming laptops recommended by Omitechreviews with A M D Ryzen powered processors. तो बहुत ही मजा आने वाला है। सो, यहाँ पे आपको फर्स्ट नंबर पे मिल जाता है Asus की तरफ से Asus TUF Gaming A fifteen. तो Asus में आपको ये TUF की सीरीज में से ये ऑफरिंग है और बहुत ही अच्छी वैल्यू फॉर मनी ऑफरिंग है, बहुत फीचर पैक भी है ये, तो डेफिनेटली मजा आने वाला है। तो यहाँ पे आपको स्पेसिफिकेशन जैसे देख सकते हो, तो यहाँ पे आपको मिल जाता है A M D Ryzen seven four thousand eight hundred H का प्रोसेसर। तो H series का प्रोसेसर तो डेफिनेटली गेमिंग सीरीज है, तो बहुत ही मजा आने वाला है। तो बहुत अच्छे पावर परफॉर्मेंस के साथ आता है ये प्रोसेसर। फिर इसके बाद आपको जी पी यू अच्छा मिल जाता है इसमें, जो है Nvidia R T X thirty fifty four G B के ग्राफिक्स मिल जाते हैं आपको, तो you don't have to worry और ग्राफिक इंटेंसिव टास्क आराम से कर लोगे आप, तो वो है। फिर उसके बाद आपको इसमें भी एट जी बी की RAM, five one two G B की एस एस डी मिल जाती है। टिपिकल लैपटॉप जो अभी आ रहे हैं एट जी बी के आपको अच्छा मल्टीटास्किंग कर सकते हो। Five one two G B S S D है तो प्योर एस एस डी performance आपको मिलता ही है, और दोनों में आपको अपग्रेड करने का ऑप्शन है। एट जी बी रैम को भी अपग्रेड कर सकते हो, five two G B S S D को भी अपग्रेड कर सकते हो, और one T B hard disk भी आप इंस्टॉल करवा सकते हो। तो that is not a worry about the storage and the ROM as well. फिर उसके बाद आपको मिल जाता है इसमें बैकलिट कीबोर्ड, तो डेफिनेटली gaming laptop है तो बैकलिट कीबोर्ड तो होना ही चाहिए, और इतना प्रीमियम पे करोगे तो है बैकलिट कीबोर्ड है इसमें। फिर उसके बाद विंडोज़ टेन मिल जाता है, विंडोज़ इलेवन में आप अपग्रेड कर पाओगे ओवर the time, जैसे ही सॉफ्टवेयर अपडेट आएगा तो आप अपग्रेड कर सकते हो। और गाइस आपको इसमें फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस की full H D one forty four hertz की स्क्रीन मिल जाती है, तो that's really good की बहुत अच्छी बात है, क्योंकि वन फोर्टी फोर हर्ट्ज के वजह से आपका जो गेम प्ले होने वाला है बहुत स्मूथ हो जाएगा, और you don't have to worry about the any lags और jitters around the game play whenever you are playing games. तो that is the thing, तो वो है। और फिर उसके बाद आपको इसकी मैं अभी प्राइसिंग बता दूं क्योंकि सब ऑलमोस्ट खत्म हो चुका है, तो that is all about the Asus TUF Gaming A fifteen. तो अभी इसकी प्राइसिंग बात कर लेते हैं। तो आपको इसकी प्राइसिंग मैं आपको बताने वाला हूँ जो है Seventy four thousand nine hundred ninety. तो seventy four thousand nine hundred ninety में आपको मिल जाता है Asus Gaming A fifteen. तो अगर आप देख रहे हो बजट रेंज में कोई अच्छा, बजट रेंज नहीं बोल सकते, ये थोड़ा हायर रेंज है, बट फिर भी अगर आप ढूंढ रहे हो कोई अच्छा फीचर पैक laptop तो this is also a good one offering by Asus। और Asus की टफ सीरीज हमेशा से बहुत ही ऐसी अच्छी ऑफरिंग के साथ आई है, तो you can consider this. So guys now let's get ahead on the second recommendation. तो सेकंड रिकमेंडेशन में हमें यहाँ पे मिल जाता है Lenovo की तरफ से Lenovo Legion five. तो Lenovo Legion five जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे अभी स्क्रीन पे आपके इमेज आ चुकी होगी, तो बहुत ही अच्छा लुकिंग laptop और बहुत अच्छा फीचर पैक भी है। तो now let's talk about the specification. तो स्पेसिफिकेशन में आपको यहाँ पे मिल जाता है A M D Ryzen five. A M D Ryzen, I know guys ये थोड़ा हाई रेंज वाला है, बट ये लिटरली आप सुनिए इसमें भी कुछ अलग चीज़ें, कुछ यूनिक चीज़ें वो मुझे बहुत पसंद आई है, वो आपको मैं बताने वाला हूँ। तो आपको इसमें मिलता है A M D Ryzen five four thousand six hundred H. तो जैसे मैंने आपको बताया एच सीरीज है, तो gaming laptop की ये जो गेमिंग प्रोसेसर्स की सीरीज है, तो A M D Ryzen five four thousand six hundred H आपको मिल जाता है। फिर इसमें भी आपको Nvidia G T X sixteen fifty मिल जाता है, और इसमें दो ऑप्शन है कि टी आई वाला भी ले सकते हो, नॉर्मल सिक्सटीन फिफ्टी भी ले सकते हो, तो वो आपके ऊपर है। तो Nvidia sixteen fifty T I four G B graphics आपको मिल जाता है इस अपने Lenovo Legion five के साथ, तो that is the thing. फिर उसके बाद आपको इसमें भी आपको एट जी बी रैम और guys this is the catch, तो आपको इसमें एट जी बी की RAM, one T B hard disk plus two fifty six G B S S D. तो guys hybrid storage is back as well. तो hybridstorage हमेशा की तरह बहुत ही इफेक्टिव काम करता है। जैसे मैंने आपको बताया to fifty six G B के एस एस डी में आप आराम से विंडोज स्टोर कर सकते हो और आपको प्योर एस एस डी performance मिल जाएगा। और वन टी बी का हार्ड डिस्क का तो you don't have to worry about the storage thing, because कोई भी आप डॉक्यूमेंट्स फाइल्स अपलोड कर लो अपने पीसी में, या फिर मूवीज, या फिर इवन गेम जो भी हैवी हैवी गेम्स हो गए जी टी ए फाइव वगैरह, तो बहुत सारे ऐसे hundred G B two hundred G B के गेम्स है, तो वो भी आराम से आप कर लोगे स्टोर इसमें, क्योंकि आपको one T B hard disk मिल जाती है इसके अंदर, तो वो है। फिर उसके बाद आपको इसमें विंडोज़ टेन का सपोर्ट मिल जाता है, विंडोज़ इलेवन को आप अपग्रेड कर पाओगे। फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंचेस की फुल एच डी स्क्रीन मिल जाती है, तो that is also a good thing. फिर इसमें आपको एक बैकलाइट कीबोर्ड मिलता है, तो gaming laptop में आपको बैकलाइट कीबोर्ड मिलना ही है। वैसे तो ये एकदम ऐसा मैंडेटरी फीचर हो गया, ऑफकोर्स ये इतनी हाई प्राइसिंग पे करोगे तो backlit keyboard is like expected thing, तो वो है। फिर आपको इसमें मिल जाता है four exhaust cooling, four exhaust channel cooling मिल जाता है बेसिकली। तो क्या है वो मैं आपको बता दूं। तो इसके जो laptop के चारों तरफ एग्जॉस्ट है, तो चार एग्जॉस्ट आपको मिल जाते हैं। So that is really good thing, because ये कूलिंग टेक्नोलॉजी बेसिकली कैसे काम करेगी, जैसे अगर आपको ग्राफिक इंटेंसिव या फिर गेमिंग कर रहे हो तो वैसे ही आपको ये आ, सा, सारे फैंस काम करने चालू कर देंगे, क्योंकि जैसे ही थोड़ा प्रोसेसर अगर हीटअप हो रहा है तो वो कूलिंग का काम करेगा, और अगर आपको पीसी मतलब laptop जो कूलिंग हो रहा है तो और इफेक्टिवली काम करेगा। तो अगर मतलब ज़्यादा गर्म होगा तो फिर वो प्रॉब्लम हो जाएगा, इसीलिए फिर कूलिंग आपको दी गई है। और नॉर्मली gaming laptop में होती है कूलिंग, बट नॉर्मली मैंने टू चैनल देखी है, बट ये फोर चैनल कूलिंग दी गई है, तो that is a good thing because ज़्यादा कूलिंग होगी तो उतना अच्छा ही है आपको, फिर ये कूल पैड वगैरह यूज़ करने की ज़रूरत नहीं, मतलब laptop जो होता है वह सब। एनीवेज, तो वो आपको मिल जाता है। और इसमें इसकी प्राइसिंग में अभी आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपको मिल रही है इसकी प्राइसिंग तो पागल हो जाएगा आप, क्योंकि बहुत इफेक्टिव प्राइसिंग है और मुझे बहुत पसंद आया कि इतने कम प्राइसिंग में इतना अच्छा, मतलब हाँ I guess Ryzen five आपको मिल रहा है इसमें, बट इसमें आपको गेमिंग प्रोसेसर मिल रहा है और एनवीडिया के ग्राफिक्स कार्ड भी मिल रहा है। फिर भी इसकी प्राइसिंग तो आपको बता दूँ तो आपको Lenovo Legion five आपको मिल जाएगा sixty three thousand nine hundred ninety rupees. तो sixty three thousand nine hundred ninety में आपको पूरा पैकेज मिल रहा है, sixteen fifty four G B graphics मिल रहे हैं और सारे ये स्पेसिफिकेशन जैसे मैंने आपको बताया। तो this is really good thing और इसको मैं हाईली रिकमेंड करेगा बाय Omi Tech Reviews, तो definitely you can consider this. और इसकी भी सारे नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखी है, तो जाके चेकआउट कीजिए डिस्क्रिप्शन को। So guys now let's get ahead on the third and last but not the least अपना थर्ड रिकमेंडेशन। तो थर्ड रिकमेंडेशन आपको मिल जाता है डेल की तरफ से, Dell G five. Okay, that is all about the name. तो डेल जी फाइव आपको मिल जाता है, यहाँ पे आप इमेज देख सकते हो। और डेल की तरफ से पहला ऐसा कोई gaming laptop है कि डेल जो मोस्टली ऐसा प्रोफेशनल laptop या फिर स्लिम बुक नोटबुक्स ऐसी बनाता है, बट इन्होंने डेल ने इतना अच्छा आ, मतलब gaming laptop बनाया, तो उसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप इमेज देख सकते हो। Now let's talk about the features and specification. तो स्पेसिफिकेशन में आपको मिल जाता है यहाँ पे A M D Ryzen five four thousand six hundred H. तो हाँ गाइस, अपने पिछले जो Lenovo Legion five में भी आपको सेम प्रोसेसर मिल रहा था, बट ये बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है क्योंकि बहुत ही बैलेंस्ड है। Ryzen five आपको मिल रहा है और four thousand six hundred H is basically an gaming processor, तो वो आपको मिल रहा है। उसके बाद आपको इसमें मिलते हैं, this is the catch guys, क्योंकि नॉर्मली आपको सारे लैपटॉप्स में ऐसे एनवीडिया के ग्राफिक्स तो मिलते रहते हैं, बट गाइस ये डेल जी फाइव में आपको A M D Ryzen five four thousand six hundred H के साथ आपको मिलता है ए एम डी की तरफ से A M D R X five thousand six hundred M का ग्राफिक कार्ड, और वो भी six G B graphic memory के साथ। So that is insane guys, क्योंकि सिक्स जी बी ग्राफिक जो मिल रही है आपको, तो इससे आप काफ़ी ग्राफिक इंटेंसिव कर सकते हो। बेसिकली आपको ग्राफिक मेमोरी ज़्यादा मिले तो उतनी अच्छी है, क्योंकि उतना आप हैवी टास्क आराम से कर सकते हो। और आपको इसमें I know guys multitasking के लिए रैम ज़रूरी है, बट अगर आप ग्राफिक इंटेंसिव काम कर रहे हो तो डेफिनेटली आपको इसमें हेल्प होने वाला है, क्योंकि इसमें सिक्स जी बी की ग्राफिक्स मिल जाते हैं। फिर गाइस इसमें एट जी बी की रैम मिलते हैं और फाइव वन टू जी बी की एस एस डी मिलती है, तो that's the normal thing. क्योंकि एट जी बी रैम आपको मल्टीटास्किंग कर सकते हो और इसको भी आप अपग्रेड कर सकते हो, like sixteen G B RAM में आप अपग्रेड कर सकते हो, five one two G B S S D मिल जाती है, उसको भी आप अपग्रेड कर सकते हो, तो वो है आपको चांस, तो वो है। फिर उसके बाद आपको विंडोज़ टेन मिलता है, विंडोज़ टेन को विंडोज़ इलेवन में अपग्रेड कर सकते हो। So that is all the normal things. और बैकलाइट कीबोर्ड तो मिलता ही डेल फिफ्टीन के साथ, डेल जी फाइव के साथ, डेल फिफ्टीन नहीं, डेल जी फाइव या।
काफ़ी सारे लैपटॉप्स के बारे में सोच सोच के सोच सोच सारा कंफ्यूज हो गया, बट डेल जी फाइव में आपको ये सब मिलता है। तो I think this is like proper justice कि डेल डेल हमेशा से ही थोड़ा सा एक्सपेंसिव साइड में रहा है, बट फिर भी इन्होंने ये जो सारे स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड किए उसको ये थोड़ा सा I guess कर रहा है प्रॉपरली ऐसा डिनोट जो होता है प्राइसिंग। तो इसके प्राइसिंग के बारे में बात कर लेते हैं। तो आपको ये डेल जी फाइव आपको मिलता है seventy eight thousand one ninety five, जो अभी लाइव प्राइसिंग में आपको बता रहा हूँ। तो seventy eight thousand one ninety five में आपको ये पूरा पैकेज मिल रहा है डेल जी फाइव। तो सिक्स जी बी के ग्राफिक्स मिल रहे हैं, एट जी बी की RAM, five one two G B S S D और विंडोज़ टेन मिल रहा है और A M D Ryzen five four thousand six hundred H का प्रोसेसर मिल रहा है। तो that was all about the processors and all about the Dell G five basically. So guys, अगर आपको इसमें से कोई भी पसंद आया अपना ये सारे गेमिंग लैपटॉप्स के रिकमेंडेशन में से, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने सारे बेस्ट बाय लिंक्स दे रखे, तो डिस्क्रिप्शन को चेकआउट करना ना भूले। So guys, that was all about the best laptop buying guide results. अपना मतलब आज का ये लास्ट वाला एपिसोड है, क्योंकि अभी आगे मैं और लाते रहूंगा लैपटॉप्स के बारे में वीडियोस, बट अपना फाइनली ये खत्म हो चुका है क्योंकि मैंने सारे रेंजेस कवर कर लिए, बजट रेंजेस, मिड रेंजेस और इवन the budget, मतलब ये फ्लैगशिप गेमिंग रेंजेस भी मैंने सारे कंप्लीट कर दिए और दोनों को मैंने कंसिडर किया। अगर मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ मैंने राइजन प्रोसेसर्स को ही कंसिडर किया फिर इंटेल प्रोसेसर्स को, तो वो है। तो बहुत मज़ा आया मुझे भी आप सबको ऐसे अच्छे अच्छे रिकमेंडेशन देके, और I hope आप सब की मेरे वीडियोस बहुत पसंद आए होंगे। तो डेफिनेटली प्लीज़ लाइक कर देना इस वीडियो को, शेयर करना अपने फ्रेंड्स और फैमिली तक, ताकि उनको भी कोई गेमिंग laptop लेना हो तो वो कंसिडर कर सकते हैं ये वीडियो। और लाइक अगर वो राइजन प्रोसेसर्स के साथ जाना चाहते हैं तो definitely that's not a worry, आप इसमें आपको मिल जाता है। और इंटेल के प्रोसेसर्स के जाना चाहते हैं तो वो अपने पिछले एपिसोड में जाके देख सकते हैं, वो भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो वो आप जाके चेकआउट कर सकते हो अगर आपने नहीं देखा अपना पिछला एपिसोड इंटेल प्रोसेसर्स के साथ जो गेमिंग लैपटॉप्स आते हैं उसके बारे में मैंने बनाया। So guys, that's it of the video. Please subscribe कर देना अपना Omi Tech Reviews channel को और बेल आइकन बजाना भूले। So guys, for now, see you in my next video. Bye bye.